हे यूटूब फेंबली कैसे हो आप सभी लोग वेलकम बैक तो अनादर रेशेपी जंक्शन वीडियो आज हम बनाएंगे निम्बू का अचार निम्बू का अचार बनाने के लिए आपको चाहिए होगा निम्बू कलोंजी सोप मेथी मसाले में डालने के लिए ओयल लाल मिर्ची, हल्दी, सुवादन नुसार नमक, अब हम सारे मसालों को मिक्स करेंगे, सोप, धन्या, वो जो भी मेथी वगर है, सारा एक खटा करके और उसको मिक्स करेंगे, चम्मच की साहिता से मिक्स कर लो, अच्छे से, कहीं भी अलग-अलग ना रहे है कोई भी मसाला, सोप कडों जी इन से बहुत ही अच्छी खुसबू आती है, और बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, और अच्छा शालों थक खराब नहीं होता इससे, अब इसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें, और मिक्स करके और एक पेष्ट की तरह बन जाएगा ये, ड्राइ-ड्राइसा थोड़ा, ज्यादा भी नहीं डालना है कि बहने लग जाए, बस इतना ही डालना है कि अपन निम्बू जो काट के अपन रखे हैं, उसके अंदर भर लें, अब मसाला तयार करके रख दिया है, अब अपन निम्बू तयार करेंगे, नम्बू को आधा-ाधा काट लेंगे, दो-दो टुकडो में, जैसे निम्बू सारे अच्छे से काटने हैं कोई भी खराब निम्बू नहीं लेना है उससे, अगर थोड़ा सा भी खराब पूरे अच्छे से निम्बू को दोगे और पानी सुखा के और फिर दोड़ इसों में काट लेंगे दोड़ पीस करके और फिर उनके बीच में जो भी बीज होते हैं वो सारे बीज निकालने क्यों कि बीज से अचार खराब हो जाता है और जो बीज निकलेंगे उसकी जगे जो भी थोड़ा थोड़ा रस भी निकालना है और उसके अंदर अच्छे से मसाला भरना है दबा दबा के अंगोठे की साहिता से हाथ से ही दबा दबा के भरना है अंगोलियों से क्योंकि चमस से तो दबेगा नहीं और फिर शब में अच्छे से मसाला भरना है जो अपने मसाला तैयार करा था आप देख रहे हो पूरे में दबा दबा के भरना है यह चार खाने में भी बहुत अच्छा होता है और पाचन किरिया के लिए भी बहुत अच्छा होता है अब देखो मैंने सारी नेमू तयार कर लिए है अब इसको एक कोई भी साफ जार या बरतन जो भी लेंगे उसमें रख देंगे और चार पांदिन के लिए दूप में रखना है दूप चार पांदिन के दूप में रखे हुए अचार है यह मेरा और इसके बाद इसको चार प पूरा गरम करना है जब धुआ निकलने लग जाए ओयल में और जीरा डालेंगे और जीरा डालने के बाद इसको पूरा बलेक हो जाए जीरा तब तक पूरा पकाना है जीरा तडखने लग जाएगा इसका कलर बलेक हो जाएगा पिर इसमें थोड़ी शी कलोंजी डाल देंगे अब देखिए अब पूरा गरम हो गया यह ओयल जीरा भी ब्लेक होने लगा है अब इसमें थोड़ी कलोंजी डाल देंगे इससे खुस्पू बहुत अच्छी आती है हातों का भी ध्यान रखना है कहीं आप अचार पूरा तयार है और यह ओयल भी अपना ठंडा हो गया है गरम ओयल में नहीं डालना जैसे अपना ओयल गरम हो जाए उसको नीचे उतार लीजिए और ठंडा करके और फिर उसमें गुन गुने में डालना है और फिर उसको अच्छे से मिक्स करना ओयल में फिर सारा मसाला वासाला सारा इसके अंदर मिक्स करना ओयल में अब इसको चम्मच से पूरा मिक्स करना है अब देख रहे हो आप कितना अच्छा लग रहा है यह अब इसको थोड़ा सा गैस के उपर दो या तीन मिनट के लिए गैस पर रखना है धीमी आज पर गैस को स्लोई रखना है और इसको हिलाते रहना है बस हलका सा उबाल आ जाए ज्यादा नहीं पकाना ज्यादा पकाने से क्या है कि कड़वा हो जाता है अचार अब इसमें हलके हलके बबल चूटने लगे हैं और अब यह अचार तयार है अब इसको अपन नीचे उतार लेंगे मैं गैस बंद कर दी है अब इसको ठंडा करके और कोई भी साफ जार में डालके और रखती जिए और रोज खाये और आप महीने भी रख सकते हैं 6 महीने तक भी रख सेते हैं कभी अचार खराब नहीं होता अब देखने में भी बहुत अच्छा है और खाने में भी उतना ही अच्छा है ओके दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और कमेंट्स में जरूर बताईएगा वीडियो कैसा लगा क्योंकि हम हपते में तीन इससे भी जवरदस्त वीडियो आपके लिए राते रहते हैं अच्छा है